नमस्कार आप देख रहें नेक्ष्णनेंड स्पोर्ट्स और मैं हो लबकुमार हमारी खास प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका स्वागत है नौ तारिक से इंडिया और ऐस्ट्रेलिया का टेस्ट सिरीज शुरू होगा इसे पहले टीट्वेटी खेलागे और एक एक से सिरीज बराबरी रही और हमने कल देखा कि स्मित और वार्नर की यहां पर ऐस्ट्रेलिया में वापसी वह यह वह अपने खिलाडियों को प्रैक्ट सर आप कैसे देख रहा है अगर हम बात कर ले तो अभी जो पिछले एक साल का दौर गुजरा बहादीब कमजोर रहा है उसमें टीम देखिए उनकी लेकिन कल हमने जब एक वीडियो सामने आया और इसमित ओल वार्नर ने वहां पर अपने खिलाडियों को प्रैक्टिस मैच क देखा है और अस्ट्रेलिया के खिलाब जो सीरीज भारत को दोश्रों में से जिंदी चाहिए थी वो सीरीज जो है एक-एक से बराबर भी और मैं आपर किसी को दोश नहीं देना चाहूँगा ना आपकी गेदवाजी खराबती ना आपकी बल्लेवाजी खराबती आपका प पूरी तरह से फुल फ्लो में बल्लेवाजी नहीं कर पाए हैं इंग्लेट में भी हमने देखा दो एक से मंडे सीरीज आरे फिर चार एक से टेस सीरीज आरे फिर वेस्टिडीज के खिलाब भी हमने स्ट्रगल किया तो कहीं नगई अभी समझने की ज़़ूरत है कि आखिर पूरी जो है या विराट कोली जो है किन खिलाडियों पर दाब लगाना जाते हैं और टेस सीरीज इस बार एक एंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आउस्ट्रेलिया जो है अब तक की सबसे कमजोर टीम है जो ऑस्ट्रेजिन क्रिकेट इतिहास में रही है साथी जिस तर मेरा मौका है अगर आप हराते हैं ऐस्ट्रेलिया को तो एक बहुत बड़ा भारत अचीवमेंट हासिल कर सकता है क्योंकि पिछले जितने भी अभी तक का ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट का दौरा रहा है भारत जब भी ऑस्ट्रेलिया गया है हार करी आया है एक बार 2003-2004 दादा की क अब बात कर रहे थे जब इंग्लेंड दौरे पर गई थी टीम इंडिया तो वहां भी चार एक सिरी जार गई विश्ट इंडेज के साथ अब घर में खेल रहे थे तो यहां पर क्लियूंशेप किया था अच्छा पदरसन दिखा था लेकिन आपको यहां पर होम ग्राउंड अब फिर से घर से बाहर हो और मीडिल ओर की समस्या सेम है क्योंकि आप टीम कंबिनेशन सेम खिला रहे हो और प्रेस कॉन्फरेंस में आप बात जरूर करते हो कि हमारा बैटिंग ओर कमजोर है लेकिन जो बदलाव है वो देखने को नहीं मिल रहा तो आपको जब पता है कि ह हमारी कमजोरी कहा पर है लेकिन फिर भी आप वही गलती किये जा रहे हो बार बार तो कैसे बदलाव आएगा इसमें देखें बदलाव तो लग नहीं रहा है लव क्योंकि विराट कोली जो है वो उनके जो फेवरेट खिलाडी है वो उनको तो खिलाएंगे खिलाएंगे आपका प्लेइंग 11 पहले प्रदर्शन हो या ना हो विराट को उनके साथ बल्लेबाजी करना पसंद जाता हो रहेंगे तेश्वार कुजारा को आप बाहर कर नहीं सकते है क्योंकि तीन नंबर का आपके पास विकल्प नहीं है लेकिन मै ये देख रहा हूँ कि बतलब कई क आपके राडियो का हम करियर भी बर्बाद कर रहे हैं जैसे करून आयर को हमने बाहर से बाहर कर दिया इंग्लेंड में उसके बाद मैंक अगरवाल को वेस्ट इलीज के खिलाब सीरीज में लेकिया एक टेस्ट मैच अगर राहूल फ्लॉप होए थे तो राहूल को आपकी प प्रिसे प्रदर्शन बहुत अच्छा अपने देव्यू करा दिया ठीक है तो आप अभी भी ऐस्ट्रेलिया में और ऑस्ट्रेलिया तो रहे हैं तो यह थोड़ा सा सोच समझ नहीं आ रही है चाहे मुझ चैन करता हूं या कप्तान कोली हो या कोई भी हो कही नहीं अब यह स अच्छा प्रदर्शन करो आपके 7-8-10 मैच आप खराब कर दो तो कहीं न कहीं या भारती टीव को यह चीज़ करते है कि अगर आप किसी भी खिलाडी को 10 मैच खिला रहे हो तो एक मैच में पचास तो मारी सकता है लेकिन एक मैच के बिना पे हम उसको 10 मैच परबाद करने क यहां पर प्रित्वी शौ डेब्यू कर चुके है और अस्टेलिया में खेलने को माउगा मिलेगा उनको क्या लगता है देखे मुश्किल है लेकि मुझे लगता है कि प्रित्वी शौ प्रदर्शन रहा है और लगतार रंस कर रहा है इस साल शुरुआत में जब वर्ल्ड प्रित्वी शौ के आने से जो सामने वाला उपनर उस पर एक प्रेशर हटता है मुझे विजय और केल रहूल में से कोई एक खेलना चाहिए अगर विराट इन दोरों को खिला देगी मुझे और केल रहूल तो प्रित्वी शौ के साथ ना इंसाफी होगी वैसे जादा चांस अगर प्रित्वी शौ को बाहर बिठाया जाता है तो यह बारत शायद अपने प्यारवा को लड़ी मालेगा यहां पर एक और खिलाड़ी है जो बड़े समय के बाद रोई सर्मा की वापसी हुई है सिखर्दवन रोई सर्मा के दोनों के लिए के बात ऐसी होती रही है कि आ लंबे समय के बाद खिलेंगे और जब T20 से पहले उनका एक वीडियो आया था मीडिया से बात करते उन्होंने कहा था कि मैं अभी टेस्ट पर उतना फोकस नहीं हूँ T20 और ODI पर फोकस हूँ और यह सही भी क्योंकि अगले साल वर्ल्ड कॉप होने वाला है तो टेस्ट में कैसे आप देख रहा हो कि रोज शर्मा इतने लंबे समय के बाद आएंगे तो कैसे खेलेंगे यहां पर आपका टेम्परमेंट पता चलता हो अगर बल्लिबास की स्किल आपको सबसे अच्छी देखनी है तो आपको टेस्ट फॉर्मेट ही बताता है तो मुझे लगता है कि कि टेस्ट क्रिकेट में रोज शर्मा का वापस आना एक अच्छे जितने मौके आप लॉजिकली दिखा जाए तो जितने मौके केल राहूल को मिले है उतने रोज शर्मा को नहीं मिले बाद या वाकि खिलाडियों को भी नहीं मिले तो मुझे लगता है कि केल राहूल जैसे तो आपको रोजच शर्मा को भी टीम में रखना पड़ेगा एक समय तरह युवराज सिक टीम के बहुत अच्छे खिलाडी थे लेकिन टेस्ट में पुक्ता नहीं कर पाई तो कही न गहीं आप रोजच शर्मा को भी अपने गेम को समझना पड़ेगा अगर आपको अपना टे मैच उनने खराब किया उनको आपने ड्रॉप कर दिया तो आप गेल रहों को क्यों नहीं ड्रॉप कर रहे हैं यह सुचने की बात है कि आप मतलब यह कही न गए एक फेवरेट खिलाडियों का बंच तैयार होता जा रहा है और विराट कोली तेखे हर कोई यह कह चुका है हम इस पर एक और ग्राम करेंगे विराट कोली कपतानी में थोड़ा सा ठीले नजर आ रहे हैं ऐसा बैट्समान वह बहुत अच्छी फॉर्म में है और हमारे वीवर्स भी कही लोग यह कह चुके है और जिनको यह लगता है कि विराट कोली जो है बहतर कपतान है उनको मैं बता इस गेर थे तो वह तीन चलते थे तो कहीं न कहीं आपको एक टीम बिल्ड़प करनी पड़ेगी आप सिर्फ अकेले विराट कोली के दम पर टीम आगे नहीं लिकर जाए कि आपने देखा हूँ है कि जो पूरी टीम खेलती है वही आईपल भी जिती है और टीम पूरी टीम इंडिया भी खेलती है तो हमने वर्ल्ड कप जीता, 2017 में चैंपिन स्टों भी हार गे लेकिन हमने असी आप जीता इस बार का तो पूरी टीम खेलना जरूरी होता है रोहिच सर्मा पर हम बात कर रहे थे रोहिच सर्मा टेस्ट में आपसी कर रहे है तो कितने नंबर पर खेल करएं ज्लैंच में खिलाब घ्राइगा शुद्र से लोगता है कि वाहिच सर्मा आने से एक संतुल है अर्च शायद भारत साथ-चार के कॉंबिनेशन के साथ जायगा इस मैच में क्योंकि आपके पास चार गीदवा आपको खिलानी पड़ेंगे एक आपका इस की अपिनल और तीन आपके पेसर, जस्पृत बुम्रा, इशान शर्मा, बुम्रा, इशान शर्मा और मुहम्मद शर्म, यह तीन अरते इस गेंदबाज आपके खेलेंगे, यहाँ पर भारत एक extra batsman के इसलिए खिलाएगा, क्योंकि हम समने देखा कि 190-195 में हमसे नहीं बनेंगे, तो बह प्रिवाजी में बहुत ज्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है कि इंडिया को, तो आपका अगर opening केल राहूल प्रिथविशौ करते हैं तो बहतर है, या फिर मुडली विजया प्रिथविशौ करेंगे, वो भी तब भी बहतर है, तीन नंबर आपका चितेश्वर प्रिवाज जो हैं वो टीम में खेलेंगे, उसके बाद चार आपकी लिए चार गेंदबाज होगे, और आउस्ट्रेलिया टीम को आप कैसे देख रहो है, यहां पर कमजो टीम है, वो भी अपने लागाता सीरीज हारती आई है, यहां पर एक-एक से बराबरी किये हैं, तो म आपको मैच जिता सकती है, और अस्ट्रेलिया की बन्लेबाजी आपको मैच नहीं जिता ही, हालाकि उस्मान खुआजा आरन फिंच के आने से टीम में जो है, वो एक संतुलन मिला है, टिम पेन है, इनके पास मिशल मार्श है, शौन मार्श है, तो टीम तो है, ऐसा नहीं है क लेकिन अभी मैं कहूँगा कि कागसों पर देखा जाए तो भारती टीम जादा बहतर नजर आ रही है, अगर यहां पर इनकी हिजरवुट, पैट कमिल्स और मिशल स्टार्क ये तीन की जो जोड़ी चले तो भारती टीम को ये फ्लो में उड़ा सकते है, ये इनमें इतनी का है कैम्प में और स्टार्क ने भी खुलासा किया था, कल ख़बर की थी मैंने, कि हम सब जानते हैं कि विराट कोली किस इस तर के बल्लेबास है, अगर एक बल्लेबास यहां है आज तो विराट कोली यहां पर है, तो यहां पर है समझने की बात है कि उनकी इस तर का बल्लेब वाजों को मदद मिलेगी, इसवजे से Steve Smith को बुलाया गया है, David Warner को बुलाया गया है, क्योंकि विराट कोली के उस चरम के, तो हो सकता है कि यह मदद कर सके, अपने experience को साज़ा कर सकते हैं, और अगर इनोंने मदद कर दी, तो भारत के लिए दिक्कत है खड़ी सकते हैं तो यहां पर देखना दिल चास कोगा और यहां पर जो टीम इंडिया का बैटिंग ओडर है, जो मीडिल ओडर की समझ है, यहां पर वो भी सौवग होती दिखेगी कि आपके बनलेबाज कितने अच्छे परफॉर्मेंस करते हैं, क्योंकि टेस्ट में सब आपका बॉलिंग तय हो जाता है, बैटिंग तय हो जाता है, और नौ तारीक से यह मैं सुरू होने वाला है, तो हम इस पर नजर बनाए रखेंगे, फिलाल इस प्रोग्राम में इतना ही, आप हमारे इनेर्शन इने स्पोर्ट्स को जरूर सब्सक्राइब कर लिए, नमस्कार